दरसल आज एक हफ्ते से ज़्यादा हो गए गोहरी में हुए अनसुचित जात्य पासी समाज के तीचाल लोगों की हक्त्या को हुए आज एक हफ्ते ज़्यादा हो गए अभी तक पुलिश किसी अंतिनिस्कस तक नहीं पहुंची है और सिर्फ निर्दोसों को पकड़ पकड़ करके उनको जो है दोसी ठहराने की कोशिज कर रही है और इसी मामले में वह पुलिश का जो रवईयत दे कैसा लगता है कि पुलिश निस्चित रूप से अरोपियों को बचाने की कोशिज कर रही है और इसमें पवन सरोच का भी नाम उच्छाला जा रहा है पवन सरोच वार बार पुलिश कर्षिडी में वह यह बोला है कि हम निर्दोस हों हमने नहीं मारा है और और पुलिश वाले इसमें हम निस्चित रूप से कह सकते हैं कि अब तक घटनक कर रहे हैं और हम लोग इसी लिए इस मामले को लेकर कि मांग कर रहे हैं कि इस ल unintended seems बदल बदल कर बयान आ रहे हैं ल देखेंगे कि पुलिस जो है निष्चित रूप्सें निजदोसों को फसा रहे हैं और इसमें पुलिस वालों पर भी ऊपर से कहीं नगी दबा मुझें जिसकी विजय से पुलीस का भी रोज्ड नए नए बयान आ रहे हैं नए आरोपी पकड़े जा रहे हैं और पुलीस जिसकी वज़ा से अख़पारों प्रश्चित कालीन इसका जब नाम ही अनिष्चित कालीन है तो समय जाहिर सी बात निष्चित नहीं है यह जब तक पुलिस प्रसासन कोई कठोर कारवाही नहीं लेता है या पर सीविया इजाज की मांग को मरस्विकार नहीं किया जाता है तब तक यह धरनपर रसंच चलता रहेगा और जहां तक बात यह हत्या की तो आप जी जान रहें कि उत्तर पर देश में के साथ साथ पूरे भारत देश में लगातार अभी क्या कहते हैं हो रही है अभी हाली में कुंडा में हुई यहां पे हुई इलहाबाद में कई लगबग 11-12 महीने में 100 प्लस घटनाय हो चुकी ह कार रहा है तो इहां पर 25 तारी को खुलासा वूआ गऔर है मढडर हुआ है और जहां पर महिला और क्हां बेटी के साथ रेप की पुष्टी भी है लेकिन अभी तक कोई कठोर कारवाई पुरा प्लिस प्रसासन के दोारा नहीं की गई है इसके हम लोग कर चाहते हैं कि यहां पर सीविया इजाज की मांगी जा रही है आप लोग घटना असल पर गये थे बिलकुल मैं 25 को भी पहुंचा था 26 को भी पहुंचा था उसके बाद भी एक दिन पहुंचा और आज भी मैं वहीं से आ रहा हूं मैं आज भी गोहरी में गया था क्या आप ल देखिए यह 25 तारिक की घटना है अब तक जो असली दोसी है उनको ना पकड़ा गया है ना उसित तारवाई की गई है तो हमें उत्तर प्रदेश प्लिस पर बिलकुर विश्वास नहीं है इसलिए हम लोग पूरे संधठन सहीथ सीबी आई जांच की मांग कर रहे हैं और ज उससे पीडिक परिवार संतुष नहीं है पीडिक परिवार का स्षष कहना है कि पमन सरोज इस घटना में सामिल नहीं है उसे बिना फर्जी फटाया जा रहा है और एक ब्यक्ति चार-चार हट्ता नहीं कर सकता और रही उसमें जो मा और बैटिक साथ समोही ब्लदकार की आप लोग अनिश्चित कालीन पर दर्फन करते हैं यह अनिश्चित कालीन धरना का असर पड़ेगा प्रसासर विरकुल असर पड़ेगा धरना जब तक चलता रहेगा जब तक CBI जांच की मांग हमारी पूरी नहीं होती तब तक हम लोग यहीं बैठे रहेंगा अपनी पू कालीन थे रहें तर्फन जो थे रहें थे रहें धरना प्रदसपा तर्फन को भी विस्वास है को जब जो डिसले बैश्कन अहिंत अंहीं मिल तब लोग धरना पर दर्सन पूरेंगे यहां शासन पर शासन भी इस अत्याकान को लीपा पोती करना चाहिए लीपा पोती करें क्योंकि जो पावन सरोज पकली थी पावन सरोज के एक बार दोसी दिया फिर उनको करार देते उनको छोड़ दिया इसलिए हम लोग धन्ना परदशन कर रहे हैं सिभ्याईजाद कम हमारे आज की मोजीदा सरकार में जो भी पुलिस प्रसासन की रवय्य है उसके पुलिस प्रसासन की रवय्य से हमारे समाज में महिनाओं के साथ कभी भी कहीं भी किसी भी समय बलक्तार हो जा रहा है हत्या हो जा रहा है उसके परिवार की भी हत्या हो जा रही है या हमारे लिए हमारे समाज के लिए बहुत निंदनी घटना है और ऐसा होता रहेगा तो हम सब लोग आज तो आनिस्ति कालिन धरनपर दर्शन के पैठे हुए हैं और तज तक बैठे रहेंगे जब तक हमारी मांगे नहीं पूरी होगी और पुलिस प्रसासन जिस हिसाब से अभी एक निर्दोस्त ब्यक्तिकों पकड़ी है जिसका नम पवन सरोज बताया जा रहा है पवन सरोज को पुलिस में खुद ही बयान दिया हमने उनके बयान देखा सोशल मीडिया के मादियं से पूलिस सोयम बयान दे रही है कि पौन सिनफयन जहीं है और फड़ही नहीं पा रहा है तो वारसा मेसेज कैसे कर सकता है यह हम सबी लोग जानते है房ल्ट कभी लिख नहीं सकता है और ओव एक ही बयान देखरों चली ऑकुदाहरं के तवर्तर हम मान लेते हैं कि उन्हें नेत्या कर दी शार कर दिया क्या ओश्य लो पुलिस वाले इस मामले को लीपा पोती करके जनता को गुमराह कर रही है जनता को घुमा रही है यह यह सोच करके कि हम 10 दिन 15 दिन आप पैम महीना 15 दिन ऐसे करते रहेंगे तो जनता अपने अफसांथ हो जाए कि मामला भी रफा दफा हो जाएगा पर अब हम लोग रफा परवाह कर रहे हैं जिसका उदारन मेरे पास है मेरे पास स्वें में खुद एक भुक्त होगी मैं खुद हूँ मैं अच्छी तरह जान रहे हो कि पुलिस प्रशासन किस तरह से समरणों को बढ़ावा देती हैं सोचिए आज हमारी पुलिस प्रशासन इतना गीर चुकी है का आज प्रशासन की ताकत वरवर्दी पहनी हुई है उस आज अपने आप इतना गिरा चुकी है कि आज अब लोग उसके सामने मुर्दा बात नारा लगा रहे हैं क्यों क्योंकि उन्होंने ऐसी रवाइया ही अपना लिये हैं कि निस्पत ची तरीका से और कानून को हाद में अबर के नहीं करते हूं पल्कि पैसा लेकर पी नाय करते हैं क्या नाम हो आपका मैं अबराद हम बेट कर तांसे रम बोजर नाशी पार्टी के प्रदेश का तो